जय हिंद साथियों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी प्यारे साथियों का BA Semester Wala में। साथियों, आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA third year six semester exam 2024-25 political science यानी राजनीति शास्त्र का पेपर वन है और क्लास फोर है। थ्री क्लास आपका मैंने ऑलरेडी करा दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ठीक है। प्लेलिस्ट का पेपर वन और पेपर टू दोनों प्लेलिस्ट का लिंक है। तो इस क्लास को अटेंड करने के बाद जो लोग अटेंड नहीं किए हैं वो अटेंड कर लेंगे, ठीक है। काफ़ी शानदार क्लास है साथियों। आपके पेपर का नाम है इंडियन पॉलिटिकल थॉट, भारतीय राजनीतिक विचार। देखिए, जो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय है ddu, उसका पेपर कोड है POL 306, ठीक है। चार पेपर होंगे दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय के पॉलिटिकल साइंस के, ठीक है। और भारत में आप जिस भी यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, सभी विश्वविद्यालयों के लिए है ये क्लास, ठीक है। चलिए, और ये क्लास फोर है। क्लास फोर से आने वाले ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव, यदि आपके कॉलेज में ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न आपके एग्जाम में होंगे या फिर सब्जेक्टिव टाइप होंगे, तो दोनों टाइप एग्जाम होंगे तो दोनों टाइप को आप कवर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और एक बात और, यदि आप भारत के किसी भी विश्वविद्यालय से हैं तो आप अपना पेपर कोड जरूर सेंड करिएगा, ठीक है। पेपर कोड कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर हैं वो भी नोट्स के साथ मिलेंगे, ठीक है। सब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होगा तो भी आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, और ऑब्जेक्टिव टाइप वाले तो मोस्टली इसको अटेंड करना पड़ेगा, ठीक है। चलें, इसमें पहला प्रश्न देखते हैं साथियों, आपका क्या पूछा है। सैंडलर आयोग संबंधित था, सैंडलर आयोग शिक्षा से संबंधित था, ठीक है। अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा सैंडलर आयोग क्या है सर, तो अगर ये लिखने के लिए आएगा तो भी आप इसे देख सकते हैं, आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में भी ये प्रश्न पूछेगा, ठीक है। देखिए, सैंडलर आयोग कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं का पता लगाने और उन पर रिपोर्ट देने के लिए 1917 से 1919 के बीच बना गया था। इस आयोग का नाम लीड्स विश्वविद्यालय के कुलपति श्री मिशेल सैंडलर के नाम पर रखा गया था, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछता है सैंडलर आयोग किसके नाम पर रखा गया था, तो मिशेल सैंडलर के नाम पर रखा गया था। इस आयोग में दो भारतीय सदस्य भी थे, पहला नाम है डॉक्टर आशुतोष मुखर्जी और दूसरे थे डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद, ठीक है। दो भारतीयों के नाम भी पूछता है तो ये भी ध्यान रखेंगे। चलिए, इसमें दूसरा प्रश्न आपका पूछा है साथियों, भारत के औपनिवेशिक काम में अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत किससे संबंधित था, तो यह शिक्षा से संबंधित था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलें, तीसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा साथियों, भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन थियरी के प्रतिपादक थे चार्ल्स वुड थे, मैकाले थे, लॉर्ड कॉर्नवालिस थे या फिर जे एस मिल थे? तो बहुत ही शानदार प्रश्न है साथियों। तो इसमें जो आपके लॉर्ड मैकाले थे, यह शैक्षणिक नीति, ठीक है, भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन थियरी के प्रतिपादक थे लॉर्ड मैकाले, ठीक है। और एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूँ साथियों, देखिए आप लोग क्लास तो डेली करते हैं, लेकिन 80% बच्चे ऐसे हैं जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें, यह आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। आप लोग मुझे भी सपोर्ट करें और इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, यह आपकी जिम्मेदारी है और आपसे रिक्वेस्ट भी है। सब्सक्राइब मोस्टली करिए, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं साथियों, ठीक है, तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और देखिए इसमें की पॉइंट्स देखते हैं आपका, भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन थियरी के, ठीक है, प्रतिपादक लॉर्ड मैकाले थे। इस सिद्धांत को डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी भी कहा जाता है, ठीक है। फिल्ट्रेशन थ्योरी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? Downward filtration theory. यह सिद्धांत भारत के औपनिवेशिक काल के दौरान शिक्षा से जुड़ा था। इस सिद्धांत के मुताबिक शिक्षा उच्च वर्ग के भारतीयों को दी जानी थी और उनके जरिए इसे जनता के बीच प्रसारित किया जाना था, ठीक है। चलें एक बात और साथियों, जो लास्ट वाले आपके पंद्रह प्रश्न बचेंगे, पंद्रह से बीस प्रश्न, वो आपके जैकपॉट प्रश्न होंगे, ठीक है, आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे, तो ध्यान से ज़रूर देखिएगा क्लास को लास्ट तक, ठीक है। चलें इसमें चौथा प्रश्न आपका पूछा है साथियों, किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ की गई? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ की गई। अच्छा, आपके दिमाग में प्रश्न आएगा, भारत में अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ किस सन में की गई थी? तो मैं वो भी बताता हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत 1835 में हुई थी। इसकी शुरुआत लॉर्ड विलियम बेंटिंक और लॉर्ड मैकाले ने की थी, ठीक है। लॉर्ड मैकाले, जिनका असली नाम थॉमस बबिंगटन था, उन्होंने भारत में अंग्रेजी भाषा और ब्रिटिश शिक्षा लाई थी। प्रश्न नंबर पाँच आपका पूछा साथियों, भारत के प्रथम तीन विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई? तो अठारह सौ सत्तावन, एटीन फिफ्टी सेवन में भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना हुई थी। अब आप में, आपके दिमाग में प्रश्न आएगा, सर ये बताइए तीन विश्वविद्यालय बता दिए, इन तीनों विश्वविद्यालयों के नाम बताइए जो अठारह सौ सत्तावन में स्थापना हुई थी पहले विश्वविद्यालय की। कोई बात नहीं, चलिए बताते हैं, ध्यान से देखिएगा आप लोग। अच्छा, इसका पीडीएफ आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। Telegram Group का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो के ठीक नीचे आपको पीडीएफ मिलेगा, डाउनलोड करके रिवीजन भी कर लीजिएगा और आपको ये नोट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो देखिए, भारत में पहले तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना अठारह में हुई थी। ये विश्वविद्यालय थे कलकत्ता विश्वविद्यालय, मद्रास विश्वविद्यालय और बॉम्बे विश्वविद्यालय। ठीक है, इन विश्वविद्यालयों की स्थापना अठारह सौ चौवन के चार्ल्स वुड के डिस्पैच को आधार बनाकर की गई थी। इन विश्वविद्यालयों ने उच्च शिक्षा के ब्रिटिश मॉडल का पालन किया था। छात्रों को औपनिवेशिक सरकार में प्रशासनिक भूमिकाओं के लिए तैयार किया। ठीक है, प्रश्न नंबर छह साथियों आपका, भारत में पुलिस का जनक किसे माना जाता है? भारत में पुलिस का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए, बहुत ही शानदार प्रश्न है। देखिए, ये जो मैं प्रश्न सारे पढ़ा रहा हूँ ये आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आते हैं, तो जो छात्र कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ही लाभदायक क्लास है। ठीक है, चलिए, लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारत में पुलिस सेवा का जनक माना जाता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ इक्यानवे में एक नियमित पुलिस बल का गठन किया था। उन्होंने पुरानी भारतीय प्रणाली को आधुनिक बनाते हुए एक दरोगा भारतीय और एक जिले के अंतर्गत थाने, हलके और पुलिस अधीक्षक एसपी के सॉरी एसपी एक जिले के प्रमुख की व्यवस्था की थी। प्रश्न नंबर सात आपका पूछा है, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? जो बंगाल है उसके प्रथम गवर्नर जनरल थे Warren Hastings. Option number A correct है आपका। चलिए ध्यान दीजिएगा साथियों, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स थे। उनका कार्यकाल कब से कब तक था भैया? सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ पचासी तक। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का पहला गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। ठीक है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था भैया? वारेन हेस्टिंग्स, ध्यान रखेंगे। आठवां प्रश्न है आपका, भारत में प्रशासनिक सेवा यानी सिविल सर्विसेज का जनक माना जाता है तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा, जो यूपीएससी है सिविल सर्विसेज, ठीक है, इसके बारे में कुछ मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, इससे कई सारे प्रश्न आएंगे। भारत में योग्यता आधारित आधुनिक सिविल सेवा की अवधारणा अठारह सौ चौवन में बनी थी। अठारह सौ चौवन में लंदन में सिविल सेवा आयोग की स्थापना की गई थी और अठारह सौ पचपन में प्रतियोगी परीक्षाएं शुरू की गई थी। अठारह सौ चौंसठ में रविंद्रनाथ टैगोर के भाई सत्येंद्रनाथ टैगोर ने पहले, सॉरी, सत्येंद्रनाथ टैगोर पहले भारतीय थे जिन्होंने सिविल सेवा परीक्षा में सफलता प्राप्त की। ठीक है, ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में पूछता है भारत के पहले व्यक्ति कौन है जिन्होंने सिविल सेवा परीक्षा पास की थी, तो कौन थे भैया? सत्येंद्रनाथ टैगोर। ये रविंद्रनाथ टैगोर के भाई थे। ठीक है, अच्छा आगे देखिए, तीन वर्ष पश्चात चार अन्य भारतीयों ने भी इसमें सफलता हासिल की थी।
प्रश्न नंबर नौ आपका पूछा है, भारत की आज़ादी के समय भारत का वासराय कौन था? भारत की आज़ादी के समय भारत का वासराय लॉर्ड माउंटबेटन था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। आपके एग्जाम में पूछता है लॉर्ड माउंटबेटन का कार्यकाल कार्यकाल कब से कब तक रहा, क्योंकि ये थर्ड ईयर है, ठीक है, लास्ट सेमेस्टर है आपका, लास्ट ईयर है, तो प्रश्न का लेवल ऊपर रहेगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। भारत की आज़ादी के समय लॉर्ड माउंटबेटन भारत के वासराय थे। 12 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक लॉर्ड माउंटबेटन भारत के वासराय रहे। इसके बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 21 जून 1948 तक वे भारत के गवर्नर जनरल रहे। लॉर्ड माउंटबेटन ब्रिटिश भारत के अंतिम वासराय भी थे। प्रश्न नंबर दस आपका पूछा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वासराय के कार्यकाल में हुआ? तो लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में हुआ। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। प्रश्न नंबर ग्यारह पूछा आपका, कलकत्ता, बम्बई और मद्रास विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सत्तावन को किस वासराय के कार्यकाल में हुआ? तो लॉर्ड कैनिंग के लॉर्ड कैनिंग वासराय के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। कलकत्ता, बम्बई, मद्रास जो विश्वविद्यालय थे अठारह सौ सत्तावन में स्थापित हुआ था, उस समय भारत के वासराय लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। चले प्रश्न नंबर बारह आपका है, 1911 को भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाया गया, उस समय भारत का वासराय कौन था? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय थे। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। ध्यान रखेंगे साथियों, भारत के तत्कालीन सम्राट जॉर्ज पंचम ने 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार में भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की थी। उस समय भारत के वासराय लॉर्ड हार्डिंग थे। लॉर्ड हार्डिंग 1910 से उन्नीस सौ छियानवे तक भारत के वासराय रहे। 1912 में राजधानी का वास्तविक स्थानांतरण हुआ। 13 फरवरी 1931 को भारत के वासराय लॉर्ड इरविन ने देश की नई राजधानी के रूप में दिल्ली का उद्घाटन किया। प्रश्न नंबर तेरह आपका पूछा है, जेम्स एंड्रू रामसे भारत के किस गवर्नर जनरल का असली नाम था? तो लॉर्ड डलहौजी का नाम था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका, ठीक है। भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी का असली नाम क्या था भैया? James Andrew Brown Ramsay. उन्होंने 1848 से 1856 तक भारत के गवर्नर जनरल के तौर पर काम किया। देखिए जो गवर्नर जनरल हैं, इनका शासनकाल भी पूछता है, इसलिए मैं बताते चल रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। चौदह नंबर प्रश्न है, किसने कहा था मार्ले मिंटो सुधार ने उभरते हुए प्रजातंत्र को जान से मार डाला? तो यह के एम मुंशी ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर पंद्रह पूछा है, ब्रिटिश काल में दिल्ली के पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? बताइए। ब्रिटिश काल में दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कहाँ थी भैया? कोलकाता थी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर सोलह आपका पूछा साथियों, ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? तो यह प्राप्त हुआ था 1911 में, ठीक है। इसमें देखिए जो प्रश्न है इसमें ट्विस्ट है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा कब मिला था? 1911 में, ठीक है। जब ब्रिटिश शासन पूछेगा तो 1911। आगे मैं जो प्रश्न पढ़ाऊंगा ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को अलग प्रांत का दर्जा 12 दिसंबर 1911 को मिला था। यह घोषणा दिल्ली दरबार में किंग जॉर्ज पंचम ने की थी, ठीक है। इसी से संबंधित आगे मैं प्रश्न पढ़ाऊंगा, लगभग लगभग वो प्रश्न है 50 के आसपास, ठीक है। तो ध्यान से पढ़िएगा वो प्रश्न को और इस प्रश्न को रिलेट करिएगा बहुत ही शानदार तरीके से, ठीक है। सत्रह नंबर प्रश्न है, शिकागो में विश्व संसद किस वर्ष आयोजित की गई थी? शिकागो में विश्व संसद अठारह सौ तिरानवे में आयोजित की गई थी, ठीक है। विश्व धर्म संसद अठारह सौ तिरानवे में शिकागो के मिशिगन झील के तट पर आयोजित की गई थी। प्रश्न नंबर अठारह साथियों, स्वामी विवेकानंद जन्मतिथि है। स्वामी विवेकानंद की जन्मतिथि कब मनाई जाती है साथियों? तो यह मनाई जाती है बारह जनवरी को, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। ध्यान रखेंगे, स्वामी विवेकानंद का जन्म बारह जनवरी अठारह को हुआ था। उनका बचपन का नाम क्या था भैया? नरेंद्र नाथ दत्त। स्वामी विवेकानंद का जन्म कोलकाता में हुआ था। वह श्री रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछता है स्वामी विवेकानंद जी किसके शिष्य थे? तो रामकृष्ण परमहंस जी के शिष्य थे। प्रश्न नंबर उन्नीस है, नरेंद्र नाथ किस वर्ष में प्रेसिडेंसी कॉलेज में शामिल हुए? नरेंद्र नाथ अभी मैंने ऊपर पढ़ाया, स्वामी विवेकानंद जी के बारे में पूछ रहा है, तो ध्यान रखेंगे स्वामी विवेकानंद प्रेसिडेंसी कॉलेज में जो है 1880 में शामिल हुए थे। अच्छा, स्वामी विवेकानंद यानी नंद नरेंद्र नाथ के पिता की मृत्यु किस वर्ष हुई थी बताइए? किस वर्ष हुई थी भैया? तो अठारह सौ चौरासी में हुई थी, 1884 में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 21 पूछा है, किसके सतत प्रयास से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई?
तो डी के कर्वे के प्रयास से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा कि बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस साल हुई थी, ये भी पूछेगा तो क्या जवाब देंगे? तो ध्यान रखेंगे मुंबई में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना महर्षि डॉक्टर धो धोंडे केशव कर्वे ने की थी। साल 1916 में उन्होंने महिला शिक्षा के लिए भारतीय महिला विश्वविद्यालय की नींव रखी थी। प्रश्न नंबर 22 क्या है इसमें, डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना से कौन संबंधित था? तो इसमें जो आपके बाल गंगाधर तिलक जी हैं, यह डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। आपके दिमाग में प्रश्न आएगा इसकी स्थापना कब हुई थी डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की, तो ध्यान रखेंगे साथियों डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौरासी में बाल गंगाधर तिलक, गोपाल गणेश अगरकर, महादेव गोविंद रानाडे, बी एस आप्टे और एम एस गोले ने की थी। देखिए जो इसमें बाल गंगाधर तिलक अग्रणी थे, ठीक है, तो ऑप्शन में देगा तो बाल गंगाधर तिलक ही लगाएंगे। और ध्यान में रखेंगे डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौरासी में हुई थी। प्रश्न नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? तो नवाब सलीमुल्लाह खान जी ने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी। कब की थी भैया? तो ध्यान रखेंगे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर 1906 में हुई थी। इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? ढाका में, ठीक है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई? ढाका में। कब हुई थी? 30 दिसंबर 1906। प्रश्न नंबर 24 है, मुस्लिम लीग के संस्थापक कौन था? मुस्लिम लीग का संस्थापक कौन था भैया? तो नवाब सलीमुल्लाह थे। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 25 आपका पूछा है, 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ढाका में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 26 पूछा है, महाभियोग के लिए किस गवर्नर जनरल पर मुकदमा चलाया गया? तो वारेन हेस्टिंग्स पर चला गया था, ठीक है। महाभियोग के लिए वारेन हेस्टिंग्स पर मुकदमा चला गया, चलाया गया था, ठीक है। अच्छा, क्यों चलाया गया था? तो ध्यान रखेंगे, भारत के पहले गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स पर महाभियोग चलाया गया था। सत्रह सौ सत्तासी में उन पर महाभियोग लगाया गया था। सत्रह सौ अट्ठासी में शुरू हुए मुकदमे के बाद सत्रह सौ पंचानवे में हेस्टिंग्स को दोषी नहीं पाया गया।
सत्ताईस नंबर प्रश्न पूछा है, तीसरा एंग्लो मराठा युद्ध किससे संबंधित है? तो लॉर्ड हेस्टिंग्स से संबंधित है, ध्यान रखेंगे साथियों। तीसरा आंग्ला मराठा युद्ध ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठा साम्राज्य के बीच अंतिम और निर्णायक संघर्ष था। ठीक है, यह युद्ध 1817 से 1819 तक चला, यानी दो साल चला था। इस युद्ध में अंग्रेजों ने राजनीतिक प्रभुत्व हासिल कर लिया और मराठा संघ को नष्ट कर दिया था। प्रश्न नंबर 28 है आपका, 1802 की बेसिन की संधि पर हस्ताक्षर किसके बीच हुई? तो अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय के बीच हुई थी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका 28 का। चलें आगे बढ़ते हैं साथियों, इसमें आपको की पॉइंट्स पढ़ाते हैं, ध्यान दीजिएगा। 1802 में मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच बेसिन की संधि हुई थी। इस संधि पर 31 दिसंबर 1802 को वर्तमान बेसिन यानी बसई में हस्ताक्षर किए गए थे। प्रश्न नंबर उनतीस क्या है, भारत में अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? तो भारत में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम मदरसा कोलकाता में स्थापित किया था। अच्छा, कब किया था भैया, ये भी ध्यान रखेंगे। अंग्रेजों ने भारत में पहला मदरसा कलकत्ता में स्थापित किया था। इसकी स्थापना 1781 में ईस्ट इंडिया कंपनी के British governor general Warren Hastings ने की थी। इस मदरसे का नाम अलिया विश्वविद्यालय है। इसे एशिया के सबसे पुराने आधुनिक शैक्षणिक संस्थानों में से एक माना जाता है। प्रश्न नंबर तीस है आपका, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक थे? तो विलियम जोन्स थे। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को सर विलियम जोन्स ने की थी। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछता है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का स्थापना कब हुआ था? तो 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी। किसने किया था भैया? विलियम जोन्स ने। चलिए प्रश्न नंबर इसमें थर्टी वन क्या है, इकतीस नंबर प्रश्न देखेंगे आपको क्या पूछा है साथियों। ठीक है, इकतीस नंबर प्रश्न है, वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की? तो जोनाथन डंकन ने की थी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अच्छा, आपके दिमाग में प्रश्न आएगा वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय जो थी जोनाथन डंकन ने की थी, तो कब करी थी? ठीक है, तो ध्यान रखिएगा साल सत्रह सौ इक्यानवे में ईस्ट इंडिया कंपनी के तत्कालीन निवासी जोनाथन डंकन ने वाराणसी में संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इसकी मंजूरी दी थी, ये भी ध्यान रखेंगे।
प्रश्न नंबर थर्टी टू बहुत ही शानदार है, थोड़ा ध्यान में रखिएगा इस प्रश्न को। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक सदस्यों में शामिल थे, कौन-कौन शामिल थे? आगा खां शामिल थे, नवाब सलीमुल्लाह भी थे, नवाब मोहसिन उल मुल्क भी थे, सैयद अहमद खान ये नहीं थे भैया, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर इसमें जो पहला दिया है, दूसरा दिया है और तीसरा, ये तीनों लोग शामिल थे, चौथा आपका शामिल नहीं थे, ठीक है। तो एक, दो और तीन हमारे करेक्ट होंगे, तो ध्यान में रखेंगे। एक, दो और तीन किसमें दिया है? केवल एक, दो और तीन, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका, ठीक है। यहाँ पर ए, बी, सी और डी, ठीक है, आपका सी वाला करेक्ट है। प्रश्न नंबर थर्टी थ्री पूछा है साथियों, मुस्लिम लीग का प्रथम अस्थायी अध्यक्ष कौन था? मुस्लिम लीग का प्रथम अस्थायी अध्यक्ष आगा खां थे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर थर्टी फोर है, उन्नीस सौ सात ईस्वी में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो उन्नीस सौ सात में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कराची पाकिस्तान में हुआ था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पैंतीस क्या है, उन्नीस सौ छह में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की, तो मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन वर्ग की प्रार्थना की थी, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका थर्टी फाइव का। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स क्या है, सन उन्नीस सौ आठ में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन शाखा की स्थापना हुई, अमीर अली की अध्यक्षता में हुई थी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन है, भारत में पहली रेलवे लाइन किसकी अवधि के दौरान रखी गई? लॉर्ड डलहौजी के, लॉर्ड कर्जन के, लॉर्ड वेलेजी के या फिर लॉर्ड लिटन के? तो लॉर्ड डलहौजी के, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के अवधि के दौरान भारत में रेलवे लाइन की नींव रखी गई थी। अच्छा, प्रश्न नंबर थर्टी एट क्या है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में लागू किया गया था? तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में लागू किया गया था, ठीक है। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन को लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में छब्बीस जुलाई अठारह सौ छप्पन को लागू किया गया। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन है आपका, किस गवर्नर जनरल ने दास प्रथा को समाप्त कर दिया था? बहुत ही शानदार प्रश्न है। लॉर्ड एलेनबरो ने, ठीक है, दास प्रथा को समाप्त कर दिया था। अब ये लॉर्ड एलेनबरो कौन है भैया, चलिए आपको बताते हैं।
देखिए, British governor general Lord Ellenborough ने भारत में दास प्रथा को खत्म किया था। 1833 के चार्टर अधिनियम में पूरे ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य में दासता के उन्मूलन का प्रावधान किया गया था। 1843 में भारतीय गुलामी अधिनियम 1843 बनाकर पूरे भारत में गुलामी को अवैध घोषित कर दिया गया। इस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड एलनबरो थे। चलिए 40 नंबर प्रश्न क्या है आपका, किसके शासन काल में किस वासराय की हत्या हुई? लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड मेयो या फिर लॉर्ड रिपन या फिर लॉर्ड वेलेज वेलेस। ठीक है, लॉर्ड वेलेजी हैं, यहाँ पर ध्यान रखेंगे, टाइपिंग में गलती हुई है तो ध्यान रखेंगे। जो लॉर्ड मेयो थे, ठीक है, इनके शासन काल में वासराय की हत्या हुई थी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। देखिए, लॉर्ड मेयो भारत के एकमात्र ऐसे वासराय थे जिनकी हत्या उनके कार्यकाल में हुई थी। 1872 में शेर अली अफरीदी ने पोर्ट ब्लेयर में लॉर्ड मेयो की चाकू मारकर हत्या कर दी थी। शेर अली को अंडमान द्वीप समूह में दंडात्मक बंदोबस्त में आजीवन कारावास की सजा दी गई थी। अब आपको पता चल गया साथियों, लॉर्ड मेयो की हत्या कैसे हुई थी। ठीक है, वह एकमात्र भारतीय हैं जिनकी हत्या हुई थी भारत में। चलिए प्रश्न नंबर 41 क्या है, निम्न में से किसने बंगाल में दोहरी सरकार प्रणाली को समाप्त किया था? तो इसमें जो वारेन हेस्टिंग्स थे, इन्होंने बंगाल में दोहरी शासन प्रणाली को समाप्त किया था। अच्छा, ध्यान रखेंगे, वारेन हेस्टिंग्स ने 1772 में बंगाल में दोहरी सरकार प्रणाली को समाप्त किया था। वारेन हेस्टिंग्स बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। उन्होंने रॉबर्ट क्लाइव द्वारा स्थापित दोहरी प्रणाली को खत्म किया था। अच्छा, यहाँ पर एक प्रश्न और बनेगा, देखिए बंगाल में दोहरी प्रणाली को किसने लागू किया था भैया? रॉबर्ट क्लाइव ने। ठीक है, और समाप्त किसने किया था? वारेन हेस्टिंग्स ने। कब किया था? 1772 में। प्रश्न नंबर 42 क्या है, सैंडलर आयोग को किस विश्वविद्यालय की कामकाजी परिस्थिति में पूछताछ के लिए नियुक्त किया गया था? तो जो कलकत्ता विश्वविद्यालय है, ठीक है, कलकत्ता विश्वविद्यालय के कामकाजी परिस्थितियों में पूछताछ के लिए नियुक्त किया गया था। प्रश्न नंबर 43 क्या पूछा है साथियों, बहुत ही शानदार प्रश्न है। 1917 के सैंडलर कमीशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, कथन क्या है भैया? कथन है हमारे, इसने विश्वविद्यालय शिक्षा पर ध्यान के, केंद्रित किया और प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा की अनदेखी की। क्या सैंडलर आयोग के संदर्भ में यह सही है? तो यह सही नहीं है। ठीक है, इसने महिला शिक्षा को प्रोत्साहित किया, बिल्कुल किया था भैया। ठीक है, तो हमारा जो दूसरा वाला कथन है केवल यही सही है, तो ऑप्शन नंबर बी में दिया है केवल दो। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा हमारा।
देखिए इसी तरह से प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर 44 क्या है, भारत के औपनिवेशिक काल के दौरान निम्न स्पंदन का सिद्धांत शिक्षा से संबंधित था भैया, ठीक है। निम्न स्पंदन का सिद्धांत किससे संबंधित था? शिक्षा से। 44 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 45 क्या है, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया? तो 1835 में बनाया, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। प्रश्न नंबर 46 क्या है आपका, किस गवर्नर जनरल ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा के माध्यम के रूप में बनाने का फैसला किया? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। प्रश्न नंबर 47 क्या है, भारत में स्थापित पहले तीन विश्वविद्यालयों की पहचान कीजिए। बहुत ही शानदार प्रश्न है। तो कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, ये मैंने शुरू में पढ़ाया आपको, ठीक है। चलें, सी डी और ई हमारा करेक्ट है, सी डी ई, ठीक है, सी डी और ई है हमारा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर 48 है, भारत को स्वतंत्रता मिलने के समय भारत का वायसराय कौन था? बहुत ही शानदार प्रश्न है, तो ध्यान रखेंगे लॉर्ड माउंटबेटन जो थे, ठीक है, भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद, अ, उस समय भी ये वायसराय थे भारत के, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन। प्रश्न नंबर 49 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन थे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। प्रश्न नंबर 50 क्या है साथियों, मार्ले मिंटो सुधार का भारतीय परिषद अधिनियम कब पारित किया गया था? तो 1909 में पारित किया गया था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। प्रश्न नंबर 41 क्या है, बिहार भारत में एक अलग प्रांत कब बना? देखिए मैंने शुरू में आपको पढ़ाया था, ठीक है, तो यहाँ 1912 है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ध्यान रखेंगे। अगर पूछेगा बिहार भारत में एक अलग प्रांत कब बना, तो 1912 में, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 52 क्या है, बिहार किस अधिनियम द्वारा पृथक प्रांत बना? तो बहुत ही शानदार प्रश्न है। 1935 का भारत सरकार अधिनियम के द्वारा बिहार अलग प्रांत बना था, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 53 क्या है, भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो धोंडे केशव कर्वे ने की थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, धोंडो केशव कर्वे या फिर धोंडे केशव कर्वे लिखकर दोनों में से कोई एक लिखता है, धोंडे या फिर धोंडो, ठीक है। चलें, देखिए मैं मात्रा क्यों बताता हूँ, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। 31 दिसंबर 1802 को किस मराठा राजनेता ने बसिन की संधि पर हस्ताक्षर किए? तो बाजीराव द्वितीय ने किए थे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है।
प्रश्न नंबर 55 क्या है? सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस में किस कॉलेज की स्थापना हुई थी? तो संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई थी। इसके बारे में मैंने आपको आगे पढ़ाया है, ठीक है। ये सभी जैकपॉट प्रश्न आएंगे आपके एग्जाम में। भारत में दास प्रथा को किस वर्ष अवैध घोषित किया गया था? तो अठारह सौ तिरालीस में किया गया था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। प्रश्न नंबर 57 है, किस गवर्नर के कार्यकाल में सती प्रथा का उन्मूलन किया गया? तो किसके काल में किया गया भैया? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के काल में किया गया था। प्रश्न नंबर 58 क्या है? बंगाल में दोहरी शासन प्रणाली की शुरुआत किसने की? बहुत ही शानदार प्रश्न है। किसने की और किसने ख़त्म की मैंने पहले ही पढ़ा दिया है, बताइए। तो रॉबर्ट क्लाइव थे जिन्होंने बंगाल में दोहरी शासन प्रणाली की शुरुआत की थी। प्रश्न नंबर 59 है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध लखनऊ समझौता कब हुआ? तो 1916 में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। प्रश्न नंबर 60 क्या पूछा है साथियों? ब्रिटिश सरकार ने किस अधिनियम के तहत सबसे पहले भारत में एक लाख रुपए दिए? तो चार्टर एक्ट 1813 के तहत ब्रिटिश सरकार ने, ठीक है, सबसे पहले भारत में एक लाख रुपए दिए। अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा, सर ये एक लाख रुपए क्यों दिए गए थे? चलिए ध्यान दीजिएगा। देखिए, ब्रिटिश सरकार ने 1813 के चार्टर अधिनियम के तहत भारत में पहली बार एक लाख रुपए दिए थे। क्यों दिए थे भैया? इस अधिनियम ने भारत में शिक्षा के प्रचार के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए का अनुदान प्रदान किया, ठीक है। यह अधिनियम आधुनिक भारतीय शिक्षा की नींव रखता है। तो ये बहुत सारी जानकारियाँ मैंने आपको दी हैं साथियों, उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, क्लास भी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। अस्सी परसेंट बच्चे बताइए ऐसे हैं जो सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो देखिए, जब तक आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो मैं आगे नहीं बढ़ पाऊँगा। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। और इस क्लास को शेयर करना तो मोस्टली ये आपकी जिम्मेदारी है और आपसे रिक्वेस्ट है, व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर कर दीजिएगा इस क्लास को साथियों। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।